Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 10 सितंबर 2024 के तीन प्रमुख समाचार और उस पर आधारित पांच प्रश्नों को देखेंगे, जिसमें से पहला समाचार है यूएई के क्राउन प्रिंस या जिन्हें आप प्रधानमंत्री कह सकते हैं, उनकी भारत की यात्रा पे थी और इसके इस यात्रा के दौरान भारत के प्रधानमंत्री और यूएई के क्राउन प्रिंस द्वारा जो है, जो अबू धाबी के क्राउन प्रिंस भी हैं, उन लोगों के द्वारा जो है ऊर्जा के क्षेत्र में चार प्रमुख समझौते हुए हैं और दोनों देशों के संबंधों को आगे बढ़ाने को लेकर कई सारे अनटच्ड जो पहलू होते हैं उन पे चर्चा की गई है। ठीक है, तो इसको समझेंगे। दूसरा हमारा जो मुद्दा है वो ये है कि एमपॉक्स को लेकर एक एमपॉक्स या मंकी पॉक्स, ये चिकन पॉक्स का ही एक रूप है, यानी चेचक का ही एक रूप है, ये फैला हुआ है। हाँ, अफ्रीका में पिछले 2022 से ही फैला हुआ है, 130 से ज़्यादा देशों में ये फैला फैल चुका है। और भारत में भी कई मरीज आए थे, लेकिन इस साल जो है अभी एक कल जो है दिल्ली में एक मरीज डिटेक्ट हुआ है एमपॉक्स का, लेकिन ये पता चला है कि वो यहाँ का वो ट्रेवल हिस्ट्री है उसकी, यानी बाहर से आया हुआ है, यहाँ से उसको नहीं हुआ है। और जो जो वेरिएंट भी है वो बहुत चिंताजनक वेरिएंट नहीं है, इसलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो इसमें यहाँ पे एक मुद्दा आ गया है कि अभी हाल ही में जो है एक कांगो है अफ्रीका का देश, उसको बहुत साल मतलब लगभग दो साल बाद उसको वैक्सीन की पहली डोज, पहली खेप जो है उसको मिली है। तो उसको समझेंगे कि कौन-कौन सी वैक्सीन है, वैक्सीन मिलने में अफ्रीकी देशों को इतना लेट क्यों हुआ है, वैक्सीन कब लगाना चाहिए और इसके बारे में भी थोड़ा सा। तीसरा जो मुद्दा है वो ये है कि हीलियम के लीक का एक मामला आ, आ, आया है और ऐसे आता रहता है। ये एक आर्टिकल जो है <coughs> रॉयटर्स में लिखा गया है और कई सारे न्यूज़पेपर्स में भी है कि रॉकेट या अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में हीलियम का क्या उपयोग होता है और उसके विकल्प के बारे में क्या क्या विकल्प उपलब्ध हैं और इससे क्या जुड़ी हुई चुनौतियां भी हैं कि क्या उपयोग होता है, उससे क्या जुड़ी चुनौतियां हैं और उसके क्या विकल्प हो सकते हैं। ठीक है, आइए चलिए देखते हैं। पहला देखिए, ये अबू धाबी के क्राउन प्रिंस हैं और यूएई के आप क्राउन प्रिंस आप इन्हें कह सकते हैं, एक तरह से प्रधानमंत्री कह सकते हैं। ये भारत के दौरे पर हैं और भारत के दौरों पर जो है प्रधानमंत्री के साथ इनकी द्विपक्षीय वार्ता हुई है और द्विपक्षीय वार्ता के दौरान ऊर्जा के क्षेत्र में चार प्रमुख एमओयूज या मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग या समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए गए हैं, जिसमें से एक मिलियन जो है टन का जो है प्रतिवर्ष जो है एलएनजी ट्रांसपोर्ट को लेकर जो है इंडियन ऑयल और वहाँ की एक एक कंपनी है अमीरात एंड नेचुरल नाम है E N D S, E N D C करके जो है कंपनी है, उसकी और इंडियन ऑयल के बीच में एक समझौता हुआ है। और पिछले साल ये देखा जाए तो पिछले एक साल में ये तीसरा समझौता हो रहा है एलएनजी को ट्रांसपोर्ट को लेकर। एक और भी ऐसे ही भारत में एक रिजर्व बनाया गया है पेट्रोलियम का, उसके भर उसको पूरा करने को लेकर भी एक समझौता हुआ है। इसमें न्यूक्लियर सहयोग के क्षेत्र में समझौता हुआ हमारा एन पी सी I L और वहाँ की जो न्यूक्लियर एनर्जी कंपनी है उसके बीच में सहयोग हुआ है। और एक अबू धाबी के ऑनशोर में एक ब्लॉक अलॉट हुआ है ऊर्जा भारत करके, और अगर उस ब्लॉक से जो है आपूर्ति जो सोने लगेगा तो भारत में सऊदी अरब में काम करने वाली किसी कंपनी, पहली कंपनी को, किसी पहली भारतीय कंपनी को वो ब्लॉक अलॉट हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हुई हैं। आइए ज़रा हम इसको गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। परिचय के रूप में देखें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अबू धाबी के crown prince Sheikh Khalid bin Mohammed bin Zayed Al Nahyan के दोनों दोनों देशों के मध्य समग्र रणनीतिक संबंधों को बढ़ावा देने पर ध्यान केंद्रित करते हुए व्यापक वार्ता के क्रम में भारत और संयुक्त अरब अमीरात ने सौ नौ सितंबर को चार प्रमुख समझौते किए हैं। ये इसमें कच्चे तेल के भंडारण पे है, एलएनजी की दीर्घकालिक आपूर्ति की बात है, आसान परमाणु ऊर्जा क्षेत्र की बात है, और एक वहाँ पे एक ऑनशोर जो है ब्लॉक अलॉट किया गया है, वो सारी चीज़ें इसमें शामिल है। ठीक है। विदेश मंत्रालय ने कहना है कि इस दोनों नेताओं ने अप्रयुक्त क्षमता, यानी वो जो क्षेत्र अभी हम प्रयोग नहीं कर पाए हैं या जिनमें हमने महारत हासिल नहीं कर पाई है या जिनमें हम अपने संबंधों को और बढ़ा सकते हैं, जैसे कि परमाणु ऊर्जा है, महत्वपूर्ण खनिज है, हरित हाइड्रोजन है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता है, अत्याधुनिक जैसे अत्याधुनिक प्रौद्योगिकियां हैं, इन क्षेत्र में भी दोनों देशों ने सहयोग पर एक दूसरे को बल दिया है। क्योंकि भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच ज़्यादातर जो है हमारा सहयोग जो है खाड़ी देश है, तो खाड़ी देश से हम पेट्रोलियम नेचुरल गैस लेते रहे हैं, तो हमारा उन्हीं क्षेत्रों में ज़्यादा होता रहा है। लेकिन ये जो महत्वपूर्ण पहलू हैं जो आधुनिक अर्थव्यवस्था या आगामी वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए महत्वपूर्ण है, उन क्षेत्रों में भी दोनों देश संयुक्त रूप से काम करने पर सहमत हुए हैं। जो समझौते हुए हैं उसमें देखिए एलएनजी की दीर्घकालीन आपूर्ति को लेकर जो समझौता हुआ है, इसमें Abu Dhabi national oil company है ADNOC द्वारा जो है भारतीय तेल निगम लिमिटेड को प्रतिवर्ष एक मिलियन मीट्रिक टन तरलीकृत प्राकृतिक गैस या एलएनजी की दीर्घकालिक आपूर्ति की जाएगी। एलएनजी या तरलीकृत नेचुरल गैस जो होता है एक्चुअल में ये होता है मीथेन, जो लिक्विड लिक्विड होती है या तरलीकृत फॉर्म में होती है।
और देखा जाए तो एक वर्ष से कुछ समय में हस्तांतरित यह तीसरा ऐसा अनुबंध है। आईओसीएल और गेल दोनों ने पहले जो है इसी एडीएनओसी के साथ 1.2 मिलियन का मीट्रिक टन का प्रतिवर्ष का पहले आईओसीएल कर चुका है और गेल दशमलव पाँच मिलियन मीट्रिक टन का कर चुका है। और पुनः जो है जो है भारतीय तेल निगम इंडियन ऑयल जो है पुनः इसको लेकर जो है एक मिलियन डॉलर का एक मिलियन जो है टन का प्रतिवर्ष का एक और भी समझौता किया गया है। तो कहीं ना कहीं ये समझौते भारत की ऊर्जा <coughs> सुरक्षा को जो है महत्वपूर्ण है, क्योंकि एलएनजी जो है ना वो एक कह सकते हो कि डीजल का बेहतर विकल्प है। जैसे सीएनजी जो है इस्तेमाल होता रहता है जो है गाड़ियों के इस्तेमाल में, सीएनजी कंप्रेस नेचुरल गैस है, नेचुरल गैस ये जो कंप्रेस तरीके से है वो इस्तेमाल होता रहता है। उसी को जब हम एलएनजी फॉर्म में, हालांकि उसकी प्रक्रिया थोड़ी अलग है लेकिन मटेरियल वही है, एलएनजी फॉर्म में हो जाता है तो उसका जो जलन मान क्षमता होती है, इंजन की जो क्षमता होती है वह डीजल के बराबर हो जाती है वजन को ढोने और ले जाने में। फिर वैसे में वो एलएनजी हमारे डीजल का विकल्प, ट्रकों में डीजल का विकल्प बन सकता है। जैसे सीएनजी पेट्रोल का विकल्प बन सकता है, वैसे एलएनजी ट्रकों में डीजल का विकल्प बन सकता है। हालांकि अभी भी सीएनजी ट्रकें चलती हैं, लेकिन उनकी लोड उठाने की क्षमता और दूरी दोनों उतना नहीं है जितना डीजल का होता है, इसलिए थोड़ा नुकसान उठाना पड़ता है। लेकिन एलएनजी आ जाने के बाद वो डीजल के समकक्ष वो कार्य करने में वो सक्षम हो सकती है। तो ये महत्वपूर्ण है हमारे लिए जो है एलएनजी के क्षेत्र में समझौता है। दूसरा है नागरिक परमाणु क्षेत्र में सहयोग को लेकर क्षमता समझौता है। अबू धाबी हो या यूएई हो या संयुक्त अरब अमीरात हो, उन लोगों को भी पता है कि आज नहीं तो कल पेट्रोल का विकल्प हमें तलाशना पड़ेगा, और ऐसे में पेट्रोल के विकल्प के रूप में न्यूक्लियर एनर्जी एक महत्वपूर्ण जो है विकल्प हो सकती है, जो ऊर्जा के साथ साथ अनेक क्षेत्र हैं जिसमें सहयोग हो सकता है। जैसे वो दवाओं के रूप में भी उसका विकिरण प्रौद्योगिकी के रूप में उसका इस्तेमाल किया जा सकता है, आपके फसलों के रोग नियंत्रक के रूप में भी वो किया जा सकता है, नए नए रिसर्च के रूप में जो है जो है न्यूक्लियर सहयोग <coughs> उपयोगी हो सकता है। तो उस क्षेत्र में भारत की जो है एनपीसीआईएल जो हमारे यहाँ की सरकारी कंपनी है और अमीरात की न्यूक्लियर एनर्जी एजेंसी कंपनी, इन दोनों वहाँ पे सहयोग कर रहे हैं कि वहाँ पे परमाणु ऊर्जा संयंत्र का संचालन, रख रखाव आदि का काम करेंगे। इसी तरह से भारत में रणनीतिक पेट्रोलियम रिजर्व को लेकर समझौता हुआ है। भारत और यूएई ने एक भारत में एक रणनीतिक पेट्रोलियम रिजर्व बनाने पर समझौता किया है, पहले से ही समझौता किया गया है। उसी के और एक एडवांस के रूप में एडीएनओसी और India strategic petroleum reserve limited एक उस, उसके लिए एक कंपनी बनी है। एक अन्य समझौता हुआ है, इसमें भारत में कच्चे तेल के भंडारण के लिए अतिरिक्त अवसर जो है ये तराशेगी।
और स्वीकार शर्तों पर उसके भंडारण और प्रबंधन समझौते के बीच में यह नवीकरण शामिल किया गया है। एक और जो है अबू धाबी ऑनशोर ब्लॉक वन के उत्पादन में रियायत या कंसेशन समझौता हुआ है, जिसमें ऊर्जा भारत नामक एक कंपनी है, ऊर्जा भारत, ये आईओसीएल और भारत पेट्रो रिसोर्स लिमिटेड का संयुक्त उद्यम है। यह एडीएनओसी यानी Abu Dhabi national oil company के बीच जो है अबू धाबी ऑनशोर ब्लॉक वन के लिए उत्पादन रियायत समझौता हुई है। और ये देखा जाए तो यू यूएई में परिचालन करने वाली किसी भी भारतीय कंपनी के लिए एक पहला जो है समझौता इसमें किया गया है। इसके रियायती समझौते के द्वारा ऊर्जा भारत यानी जो कंपनी है जो यूएई में भारत की ही कंपनी है आई ओ आई ओ सी एल और भारत पेट्रो रिसोर्स लिमिटेड इसकी संयुक्त कंपनी है, यह भारत में कच्चा तेल लाने का अधिकार दे देती है, जिससे देश की ऊर्जा सुरक्षा में योगदान मिलेगा। तो ये कुछ तीन चार समझौते हुए हैं यहाँ पे। और इसके अतिरिक्त दोनों नेताओं के मध्य कई मुद्दों पर भी चर्चा हुई है। जैसे कि वर्ष 2015 में प्रधानमंत्री जो है यूएई के यात्रा पर जाते हैं और उसी दौरान जो है भारत यूएई के संबंधों को कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में बदल दिया जाता है। हमने अभी कुछ ही दिन पहले बताया था, फिर बता देता हूँ। स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप द्विपक्षीय संबंधों से एक व्यापक अवधारणा होती है, जिसमें भविष्य में जो है भविष्य की संभावनाएं, चुनौतियां, जैसे दो पक्षीय संबंधों में अक्सर एक दूसरे के अपने अपने हितों के बारे में सोचा जाता है। जो स्ट्रेटेजिक रिलेशंस होते हैं उसमें भविष्य की ज़रूरतों को, भविष्य की संभावनाओं को दोनों को पूरा करने के लिए, प्राप्त करने के लिए कोशिश की जाती है। और वो सभी क्षेत्र जो हो सकता है कि अभी द्विपक्षीय संबंधों के लिए महत्वपूर्ण न हो, लेकिन वो भविष्य में महत्वपूर्ण हो सकते हैं दुनिया के लिए, उन सब पहलू पर एक दूसरे के साथ संबंध बनाए रखने की कोशिश की जाती है और ये काफ़ी गंभीर स्तर का संबंध हो जाता है। तो 2015 में भारत और यूएई के बीच में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हो चुका है। उसी पर, उसी को लेकर कई सारे फैसले भी किए गए हैं। तो दोनों नेताओं ने उस रणनीतिक जो साझेदारी है भारत यूएई कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, उसको लेकर विश्वास व्यक्त किया गया है। और यह भी व्यक्त किया गया है कि 2022 में दोनों देशों के बीच जो व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता, अब आर्थिक क्षेत्रों में लेकर जो है कॉम्प्रिहेंसिव जो है व्यापक रूप से भागीदारी का जो समझौता 2022, ये फरवरी 2022 में हुआ था। इस पर भी बात की गई है कि इससे भी सफल है। और भारत के अन्य देशों की अपेक्षा भारत का यूएई के साथ आयात और निर्यात दोनों तेजी से बढ़ा है सीपा होने के बाद। और द्विपक्षीय निवेश संधि, बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रिटी, ये अभी फरवरी 2024 में हुआ है। और इसमें एक दूसरे में, एक दूसरे का क्या बल्कि जो यूएई के तहत के तरफ से भारत को निवेश आएगा उसको लेकर इसमें बातचीत की गई है। तो इन सारे पहलुओं पर भी चर्चा या बातचीत की गई है। इसके अतिरिक्त दोनों देशों ने जुलाई 2023 में स्थानीय मुद्रा निपटान एलसीएस लोकल करेंसी स्वैपिंग की भी व्यवस्था हुई है, जिसमें भारत का रुपया और यूएई का दिरहम जो है, अमीरात का दिरहम, ये दोनों का आपस में इंटरचेंजेबल प्रयोग किया जा सकता है। इस पर भी बातचीत चली है, इसको लेकर भी बात की गई है। अगर हम देखें तो दोनों देश का संबंध जो है पिछले कुछ पिछले दशकों से लेकर जो बड़े तेजी से विस्तारित हो रहा है। क्यों? क्योंकि एक तो 2015 में हमारा यूएई का स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हो गया है, तो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में गहराइयाँ बढ़ जाती है समझौते संबंधों के। दूसरे, भारत का बहुत बड़ा यानी डायस्पोरा वाइज देखा जाए तो 30% की डायस्पोरा कहीं कहीं आता है कि 35% 40%, लेकिन जो भारत का दूतावास है यूएई में, उसके अनुसार भारत का जो भारतीय प्रवासी हैं वो 30% यूएई के आप जनसंख्या का है और सबसे बड़ा ही है वो कह सकते हो कि वो डायस्पोरा है। लगभग 35 लाख की आबादी है और काफ़ी जीवंत समूह है। हमारे यूएई के संबंधों में एक महत्वपूर्ण भागीदार अदा करता है। और भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके कारण भारत और यूएई को एक दूसरे की आवश्यकता है। जैसे आईमेक देख लिया जाए, IMEC Indo Middle East Economic Corridor, वो यूएई के होते हुए जाएगा, भारत से चलेगा, यूएई होते हुए जाएगा। गाजा युद्ध के बाद अन्य सारे देशों द्वारा नहीं किया गया है, लेकिन यूएई और भारत ने उस पर आगे बढ़ने की बातें की है। यूएई के पास खूब सारा पैसा है, पेट्रो डॉलर, भारत को खूब सारे पैसे की ज़रूरत है निवेश को लेकर। भारत तेज़ी से विकसित हो रहा है, उस निवेश का फ़ायदा यूएई को भी उठा सकता है। यूएई के खाद्य सुरक्षा के लिए, यूएई के भविष्य की ऊर्जा सुरक्षा के लिए, अब कहेंगे कि सर यूएई का ऊर्जा सुरक्षा, हाँ कभी तो पेट्रोलियम समाप्त होगा, तो इसके लिए यूएई ग्रीन हाइड्रोजन पर भी बल दे रहा है। तो भविष्य की खाद्य सुरक्षा, ऊर्जा सुरक्षा के लिए भारत महत्वपूर्ण है। भारत के ऊर्जा सुरक्षा के लिए, भारत के निवेश के लिए और भारत के जो बहुत सारे भारतीय वहाँ रहते हैं उनके लिए, आईमेक के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए भारत यूएई का संबंध एक दूसरे के लिए महत्वपूर्ण है। इसलिए अक्सर आप देखते होंगे कि दोनों देशों द्वारा रेगुलरली एक दूसरे के साथ हाई लेवल की जो है यात्राएं होती रहती हैं। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। <coughs> MPOX का प्रसार चिंता का विषय क्यों है? दो मामले हैं, दो मुद्दे एक साथ क्लब हैं, इसीलिए इस पर एक्सप्लेनेशन लिखा गया है इंडियन एक्सप्रेस में। पहला तो ये है कि दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका का एक देश है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, बहुत ही गरीब देश है। पिछले 2022 से ही वहाँ पे MPOX या मंकी पॉक्स जो है फैला हुआ है, काफ़ी प्रकोप काफ़ी गंभीर हो गया है। वहाँ के से निकलकर फिर दुनिया के 130 देशों तक में फैल चुका है। भारत में भी कल एक मामला सामने आया है, लेकिन उसको वैक्सीनेशन की पहली खेप जो है हाल ही फिलहाल में मिली हुई है। उसके पीछे वजह यह है कि अगर ये इतना महंगा है ये वैक्सीन, करीब 75 से 80 डॉलर एक वैक्सीन की कीमत आ रही है, जो जो देखा जाए कि अफ्रीकन देशों के लिए बहुत ज़्यादा कीमत है, तो उसके कारण जो है, कीमत के कारण और डब्ल्यू एच ओ द्वारा जो है थोड़ी सी लेट लतीफ़ी करने के कारण इसमें देरी हुई है। हालांकि अब वैक्सीन जाना शुरू हो गया है और भारत में भी एक मामला आया है, लेकिन चिंता की बात नहीं है, क्योंकि वो जो मामला है एक तो किसी और व्यक्ति के संपर्क नहीं, उसके यात्रा हिस्ट्री है, कहीं बाहर से आया है। दूसरे जो उसके पास स्ट्रेन भी मिला है एमपॉक्स का, वो भी उतना ज़्यादा जो है प्रभावशाली या चिंताजनक नहीं है। तो आइए ज़रा देखते हैं चर्चा में क्यों है। तो देखिए, अफ्रीकी देश है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य या डीआरसी, इसमें एमपॉक्स के प्रकोप का ऐसे केंद्र है बना है और ये और घातक हो गया है और अन्य देशों में भी फैल गया है। और हाल ही में इसको एमपॉक्स टीकों का पहला दान या जो है डोनेशन मिला है। इसी इसी के साथ 9 सितंबर को भारत में भी पहले एमपॉक्स मामले की पुष्टि हुई है, जो एक यात्रा संबंधी संक्रमण है। प्रयोगशाला परीक्षण में मरीज में पश्चिमी अफ्रीकी क्लेड टू के एमपॉक्स वायरस की मौजूदगी की पुष्टि हुई है। देखिए, क्लैड ये होता है कि एक वायरस के एक वायरस सीरीज की जो भी जानकारियाँ होती हैं उनको कहते हैं क्लैड। तो एमपॉक्स में दो क्लैड है, क्लेड वन और क्लेड टू। क्लेड वन में दो है, क्लेड ए वन ए और क्लेड वन बी। तो वन ए जो है वो कम, वो जानवरों से होता है, वन बी जो है खतरनाक है, वो अफ्रीकन देशों में है, और क्लेड टू जो है हल्का है, बहुत आसान है, तो उतना घातक नहीं है। उसी क्लेड का जो है भारत के इस जो पेशेंट है उसको हुआ है। और देखिए, मामलों की संख्या में वृद्धि के बावजूद अफ्रीका में टीकों की कमी रही है। यही एक मुख्य कारण है कि एमपॉक्स जो है तेजी से फैला है। जो आज दुनिया के 130 से ज़्यादा देशों में एमपॉक्स फैला है, उसके पीछे के कारण यही रहा है कि अफ्रीकन देशों में टीके उपलब्ध नहीं हो पाए हैं। क्यों नहीं उपलब्ध हो पाए हैं? क्योंकि टीके का दाम बहुत ज़्यादा है। दुनिया में तीन टीके हैं जिनमें से लगभग सभी का दाम लगभग जो है यूनिसेफ का कहना है कि सत्तर से पचहत्तर डॉलर, पचहत्तर से अस्सी डॉलर है, जो कि किसी भी अफ्रीकी देश के लिए अफोर्ड करना संभव नहीं होगा जब तक कि उसे यूनिसेफ या गवई यानी जो वैक्सीनेशन को लेकर अंतर्राष्ट्रीय पहल है उसके द्वारा खरीद के न दिया जा सके। और वो कब दे सकता है? जब डब्ल्यू एच ओ इसको इमरजेंसी अप्रूवल दे, और डब्ल्यू एच ओ ने इमरजेंसी अप्रूवल देने में देरी की है, जिसके कारण ये नहीं हुआ है। तो देखिए एमपॉक्स क्या है और इसका प्रसार, इसका चिंताजनक क्यों है, देखते हैं। तो एमपॉक्स, जिसे मंकी पॉक्स के नाम से जाना जाता है, यह एमपॉक्स वायरस के कारण होने वाला एक स्वसीमित वायरल संक्रमण है, यानी स्वतः से ही ठीक हो जाने वाला एक संक्रमण होता है। और स्मॉल पॉक्स या चिकन चेचक जिसे बोलते हैं उसी श्रेणी का आता है। तो चेचक और एम जो है एमपॉक्स दोनों वायरस एक ही परिवार से संबंधित हैं। हालांकि एमपॉक्स कम गंभीर होता है यानी कम घातक होता है और इसमें मृत्यु दर भी कम होती है। चेचक यानी स्मॉल पॉक्स में ज़्यादा होती है, एमपॉक्स में कम होती है। लेकिन चिंता ये जनक है कि ये तेज़ी से फैल रहा है क्योंकि इसके वायरस जानवरों में भी पाए जाते हैं, जबकि चेचक के साथ ऐसा नहीं होता है। तो चेचक के ही तरह का एक वायरस है, इसीलिए इसका नाम मंकी पॉक्स कहते हैं और मंकी में भी पाया जाता है। और ये जानवरों में भी इसके रिजर्व होने के कारण इसका फैलाव तेजी से हो रहा है। इसमें अगर देखें आम लक्षणों में अगर किसी को एमपॉक्स होता है तो बुखार, सिर दर्द, मांसपेशियों में दर्द, पीठ दर्द और सूजे हुए लिम्फ नोड्स ये सब होते हैं जैसे चेचक में होते हैं। हालांकि ये दो तीन सप्ताह में स्वतः ही ठीक हो जाते हैं। यह एक स्व सीमित बीमारी है यानी स्वतः सीमित हो जाती है, लेकिन इसमें मृत्यु भी हो सकती है, खासकर बच्चों और कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली वाले लोगों में इससे मृत्यु भी होती है। और एक जो घातक क्लैड है वन बी, उसके जरिए थोड़ा सा ज़्यादा दिक्कत होती है। एमपॉक्स को पहली बार 1970 में मनुष्यों में रिपोर्ट किया गया था और अपने नए क्लेड वन बी ये जो वेरिएंट है इसके प्रसार के कारण काफ़ी हद तक ये सुर्खियों में आ गया है, क्योंकि ये तेज़ी से फैलता भी है और थोड़ा खतरनाक भी है इनका जो क्लैड। तो देखिए क्लेड से वायरस के पूर्वज समान होते हैं। एमपॉक्स की बात आती है, क्लेड वन और क्लेड टू दो होता है। क्लेड वन में दोनों में से अधिक घातक है, यानी क्लेड वन क्लेड टू से अधिक घातक है। लेकिन क्लेड वन में भी वन ए जो होता है वो जानवरों में होता है, वन बी जो होता है वही है। और ये जो है अधिक ते, तेजी से संचारित होता है, जिसमें यौन संबंधों के द्वारा भी ये संचारित होता है। और यही नया वेरिएंट जो है क्लेड, इसको आप अफ्रीका में जो है यही नया वेरिएंट जो है क्लेड वन बी जो है यही तेज़ी से फैल रहा है और इसी के कारण महिलाओं और बच्चों को भी ये अधिक प्रभावित कर रहा है, इसलिए चिंता का विषय है। अगर हम इसको देखें कि एमपॉक्स के खिलाफ कौन से टीके इस्तेमाल हो रहे हैं तो वर्तमान में तीन टीके हैं। तीनों ही टीके जो होती है वो वैक्सीन का जो कमज़ोर रूप होता है उसी को कमज़ोर करके बनाया गया है। यानी जिस जिस तरह से आप स्मॉल पॉक्स के टीके बनाए जाते हैं उसी आधार पर एमपॉक्स के भी टीके बनाए गए हैं। सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला टीका वैक्सीनिया अंकारा है, संशोधित वैक्सीनिया अंकारा, यानी जो वैक्सीन जो है उसी के एम बी ए है। इसे डेनमार्क की एक कंपनी है वो बना रही है। इसी तरह से जापान की एक कंपनी है वो भी बनाती है, अमेरिका की कंपनी है। तो तीन टीके बनाई गई है। भारत की सीरम इंस्टीट्यूट जो पुणे स्थित है वह भी इस पर काम कर रहा है और उसका मानना है कि अगले साल तक टीके उसके तैयार हो जाएंगे। और जैसे ही सीरम के तैयार होंगे ये टीके काफ़ी सस्ते भी हो जाएंगे, क्योंकि सीरम इंस्टीट्यूट को बड़े पैमाने पर और सस्ते टीके बनाने का महारत हासिल है। अगर देखा जाए कि इसके टीके के बारे में कि अफ्रीका में MPOX के टीके अभी तक पहले या पहले क्यों नहीं मिले हैं, तो देखिए डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जो है अभी जो MPOX के टीके हैं वो अफ्रीकी देशों के लिए बहुत महंगे हैं। प्रति खुराक पचास डॉलर से लेके पचहत्तर डॉलर, पचास डॉलर का ही मान लीजिए कि आपका पाँच हज़ार रुपये से मतलब चार हज़ार रुपये से लेके छः हज़ार रुपये तक प्रति वैक्सीन प्रति डोज है, तो इतना किसी अफ्रीकी देश के लिए संभव नहीं होगा। और उन्हें आमतौर पर जो है विकसित देशों और वैक्सीन उत्पादकों द्वारा सीधे दान पर निर्भर रहना पड़ता है। Global alliance for vaccine and immunisation Gavi भी है और यूनिसेफ भी है, ये सब भी खरीद के वहाँ पे दान देते हैं। लेकिन गवी और यूनिसेफ तब तक टीके दान नहीं दे सकते हैं जब तक डब्ल्यू एच ओ उत्पाद के लिए आपातकालीन प्रक्रिया जो है इमरजेंसी अप्रूवल नहीं दे देता है। डब्ल्यू एच ओ को कुछ विशेषज्ञों का कहना है कि डब्ल्यू एच ओ ने ये अप्रूवल देने में देरी की है। हालांकि डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि जो उत्पादक हैं उनके द्वारा डब्ल्यू एच ओ के सामने जो पेपर लाना चाहिए था उस पेपर लाने में देरी की गई है। हालांकि देरी चाहे जिस कारण भी किया गया हो, इसका नुकसान देश को और ख़ासतौर से अफ्रीका के गरीब लोगों को उठाना पड़ रहा है। MPOX वैक्सीन कब लेनी चाहिए? आम आमतौर आमतौर पे इसमें वैक्सीन के बारे में कहा जाता है कि जब आप किसी संक्रमित व्यक्ति से आ, मिलते हैं उसके बाद लीजिए, सभी को लेने की ज़रूरत नहीं है। संक्रमित व्यक्ति से मिलते हैं उस तब लीजिए, और उसमें भी चार दिन से पहले ले लीजिए। अगर लक्षण नहीं है तो चौदह दिन के पहले तक आप वैक्सीन ले सकते हैं और पूरी तरह से ये सेफ रहेंगे, ऐसा इसमें कहा गया है। ठीक है, अगला जो समाचार है वो है हीलियम गैस को लेकर है कि कई सारे अभी मामले आए हैं, जैसे जो हमारी सुनीता विलियम्स और एक और अंतरिक्ष यात्री हैं वो भवि अंतरिक्ष स्टेशन में फंस चुके हैं। क्यों फंसे हैं? क्योंकि उनको लेकर जाने वाला जो स्टारलाइनर का जो कैप्सूल था उसके वो जि, वो जिसे वो जिसको लेकर जा रहा था जो प्रक्षेपण यान, उसमें से हीलियम की लीकेज का मामला देखा गया। शुरू में भी देखा गया था, लेकिन फिर भी वैज्ञानिकों को लगा कि नहीं ये इतना कोई समस्या नहीं है। बाद में जब वहाँ पे अंतरिक्ष में लेकर गया तो वहाँ पे वो लीकेज ज़्यादा होने लगी और फिर ये देखा गया कि नहीं, इसको लेकर जाना मुश्किल हो सकता है और अंततः उनको लाने की व्यवस्था छोड़ दी जाए, वो छोड़ दी गई। यहाँ तक कि उनको लाने के लिए फिर से स्पेस एक्स जो प्रयास कर रहा है उसमें भी हीलियम के लीकेज के मामले सामने आए हैं और कई आते रहते हैं। तो हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे कि हीलियम आ, क्या होता है, उसके बारे में थोड़ा सा कंपोनी कंपोजिशन जानते हैं जानेंगे और उनका प्रयोग अंतरिक्ष या अंतरिक्ष यानों या रॉकेट में क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है और इसका क्या कोई विकल्प है या नहीं है। ठीक है, चलिए चर्चा में क्यों है देखते हैं। तो देखिए, बोइंग के स्टार लाइनर पर सवार नासा के दो अंतरिक्ष यात्री दोषपूर्ण प्रणोदन प्रणाली के कारण महीनों तक अंतरिक्ष स्टेशन पर लटके रहे, जिसमें हीलियम रिसाव का भी एक मामला सामने आया था। वहीं पृथ्वी पर भी स्पेस एक्स के पोलरिस डॉन मिशन में जमीनी उपकरणों पर ही हीलियम की समस्याओं के कारण देरी हो गई है। और भी कई सारे मिशन हीलियम रिसाव के कारण प्रभावित हुए थे, जिसमें इसरो का चंद्रयान दो और यूरोपीय एजेंसी का एरियन फाइव रॉकेट भी शामिल है, जो इसको हीलियम के रिसाव के कारण समस्याग्रस्त हुए हैं। तो अब ऐसे में आइए ज़रा समझें कि अंतरिक्ष यान और रॉकेट हीलियम का उपयोग क्यों करते हैं। पहली बात तो देखिए, <clears throat> पहले इसको समझ लेते हैं कि कैसे करते हैं, फिर क्यों करते हैं वो ज़्यादा आपको समझ में आ जाएगा। तो इसका उपयोग रॉकेट में कैसे किया जाता है। देखिए, रॉकेट जो होता है वो अपने साथ एक प्रोपेलेंट ले जाते हैं, जो कि एक निश्चित प्रेशर पे भरे रहते हैं उसमें कंटेनर में, जिससे धीरे धीरे करके वो निकलते हैं ऑक्सीडाइजर और फ्लुएंट और फ्यूल जो है, और वापस में जलता है और फिर उस उस उष्मा से जो है ऊर्जा मिलती है या जो धक्का मिलता है और रॉकेट हमारा ऊपर जाता है। उस सिस्टम को सही ढंग से काम करने के लिए कि जो कंटेनर में जो फ्यूल है या जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीडाइजर है, वो सही ढंग से बाहर निकलता रहे, उसमें उसके प्रेशर को एक मेंटेन करने के लिए, एक ऑप्टिमम लेवल पे मेंटेन करने के लिए उसके साथ साथ हीलियम मिला दिया जाता है, जिससे जैसे जैसे वो गैस निकलते जाते हैं या प्रोपेलेंट निकलते जाते हैं, खासतौर से लिक्विड नेचुरल वाले जो जो है लिक्विड प्रोपेलेंट है या क्रायोजेनिक प्रोपेलेंट है, जब वो निकलते जाते हैं तो उसका जगह जो है हीलियम लेता रहता है और वो दबाव बढ़िया बना रहता है, जिससे कि अंतिम तक जो है उसमें फ्यूल और ऑक्सीडाइजर निकलते हैं और उससे रॉकेट का कार्यप्रणाली अच्छे से चलता है। और इसमें हम जो है हीलियम का प्रयोग करते हैं। हीलियम का प्रयोग क्या है, रॉकेट प्रणाली को जो है उसके जो प्रेशर सिस्टम है उसको मेंटेन रखता है, जिससे कि फ्यूल और ऑक्सीडाइजर एक आराम से वो निकलते रहें और जलता रहे। अब यह है कि इसके लिए हीलियम का ही प्रयोग क्यों किया जाता है, भाई किसी को भी कर सकते हैं। तो उसमें हीलियम की कुछ विशेषताएं होती है। पहली बात तो हीलियम जो है निष्क्रिय गैस होती है, हाइड्रोजन के बाद सबसे सस्ती, सबसे हल्की होती है और निष्क्रिय होती है। निष्क्रिय होने के कारण जो है ये अगर हम उस प्रोपेलेंट के साथ लगाते भी तो किसी और के साथ ये अपक्रिया नहीं करता है। जलने के बाद भी जो चीज़ें बनती हैं उसके साथ भी हीलियम कोई प्रक्रिया नहीं करता है, जिसके कारण ये एक सेफ गैस हो जाती है प्रणोदन को प्रेशर, प्रणोदन प्रेशर को मेंटेन रखने के लिए या रॉकेट प्रेशर को मेंटेन रखने के लिए।
और दूसरी बात है कि ये बहुत हल्की होती है। हल्की कुछ हो सकता है और भी भारी अक्रिय गैसें, आप कह सकते हैं कि भारी भी अक्रिय गैसें मिल सकती है, लेकिन हमारा मेन फोकस जो भी अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का वो यही है कि हम अपने रॉकेट सिस्टम को जितना हल्का से हल्का रख सके, क्योंकि रॉकेट जितना हल्का से हल्का होगा वह उतना ज़्यादा से ज़्यादा सामान को अंतरिक्ष में भेज सकता है या उसको बनाने वाला इंजन और उस पर खर्चा कम आएगा। तो ऐसे में अब हीलियम से हल्का तो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन वो ईंधन के रूप में होता है, तो अब उससे हल्का तो कोई अक्रिय गैस है नहीं जिसका इस्तेमाल हम इसमें कर सकें। तो एक तो अक्रिय है, दूसरे बहुत हल्का है, तीसरा ये है कि ये अधिकांश समय तक इसका जो क्वथनांक होता है ना, बहुत मतलब 269 डिग्री सेल्सियस तक वो गैसीय अवस्था में रहता है और लगभग उसी टेम्परेचर के आसपास जो है रॉकेट भी, रॉकेट का जो इंजन भी होता है, इंटरनल इंजन, वो उसी रेंज में काम करता है। तो ऐसे में वो गैसीय अवस्था में भी रहता है ताकि और उसको कोई दिक्कत नहीं होती है कि उसको अलग से गैस बनाने की ज़रूरत नहीं होती, वो गैसीय अवस्था में ही रहता है और अपना काम करता है। इसीलिए रॉकेट्स में, रॉकेट्स इंजन में या अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में हीलियम आदि का प्रयोग किया जाता है। अब प्रश्न ये है कैसे किया जाता है, तो बता ही दिए कि क्या हीलियम में रिसाव की संभावना होती है? बिल्कुल होती है, क्योंकि ऐसे पता ही है कि हीलियम सबसे हल्का गैस, हाइड्रोजन के बाद सबसे हल्का तत्व है। तो जब उतना हल्का तत्व है तो उसके लीक को बाहर निकल जाने का खतरा बना रहता है। हालांकि एक अच्छी बात यह है कि वायुमंडल में हीलियम बहुत कम है, तो ऐसे में इसे आसानी से इसके रिसाव का पता लगाया जा सकता है और वो कोई अक्रिय गैस भी ये नहीं है कि कोई आपको श्वसन या विषाक्तता लाएगी। हालांकि ये इसको जो है श्वसन में जहाँ पे ऑक्सीजन को हटा देती है तो थोड़ा सा दिक्कत होता है, लेकिन विषाक्त गैस है ऐसा नहीं कहा जा सकता है को लेकर जो है, इसलिए इसके रिसाव होता ही है और इसके बावजूद भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर देखें, अच्छा उदाहरण है कि मई में बोइंग के स्टार लाइनर जिससे अंतरिक्ष यात्री गए थे, उसने अपने पहले अंतरिक्ष यात्री दल को राज, <coughs> राज लॉन्च करने के शुरुआती प्रयास के कुछ घंटे पहले ही अंतरिक्ष यान के अंदर छोटे सेंसर ने स्टारलाइनर में के थ्रस्टर में एक एक छोटे हीलियम रिसाव का पता लगाया था, जिसका नासा ने कई दिनों तक विश्लेषण किया और फिर इसे कम जोखिम मान के कहा जाने दो। लेकिन जून में स्टारलाइनर के लॉन्च होने के कुछ बाद अंतरिक्ष में अतिरिक्त रिसाव का पता चला, जिसके कारण नासा ने स्टारलाइनर को बिना चालक दल के साथ पृथ्वी पर वापस भेज दिया कि कोई रिस्क नहीं लेंगे, इसको वापस पृथ्वी पर भेज दो। तो रिसाव होता है क्योंकि वो बहुत हल्का है और इसीलिए वैज्ञानिक कह रहे हैं कि अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में या तो हीलियम का विकल्प विकल्प ढूंढो रॉकेट में यान में, या तो ये जो जिस तरह से हीलियम का बार बार रिसाव हो रहा है उसमें जो वाल्व है उसको या जो वाल्व को टाइट कसने वाले यंत्र हैं, इन दोनों में सुधार करने की ज़रूरत है, तभी ये हो सकता है। तो अब प्रश्न है कि क्या कोई विकल्प है? तो देखिए, कुछ रॉकेट लॉन्च में आर्गन और नाइट्रोजन जैसे गैसों के साथ प्रयोग किया गया है, जो निष्क्रिय भी हैं और कभी-कभी सस्ती भी है। हालांकि हीलियम अभी भी अंतरिक्ष उद्योग में बहुत अधिक प्रचलित है। उसके पीछे का जो वजह है वो है कि वो सबसे हल्का है, आर्गन और नाइट्रोजन से भी वो हल्का है, उसका दो ही वेट है उसका जो है। साथ ही में यूरोप में एक नए एरियन सिक्स रॉकेट में जो है अपना नया जो एरियन सिक्स रॉकेट है, इसमें हीलियम के स्थान पे प्रेशर को मेंटेन रखने के लिए, जैसे लास्ट में जो क्रायोजेनिक होता है उसमें लिक्विड हाइड्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन होता है, तो उसमें ये व्यवस्था बनाएगी कि कुछ लिक्विड हाइड्रोजन और कुछ लिक्विड नाइट्रोजन को और ऑक्सीजन को पहले गैसियस फॉर्म में बना दिया जाए, जिससे दाब मेंटेन रहेगा, तो हमें हीलियम की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वो परीक्षण और परीक्षण वरीक्षण तो चलता रहा, लेकिन जब लास्ट में उसका आगे की कार्रवाई शुरू करनी पड़ी ना, तो लगा कि ये सही है, लेकिन जब अभी सफल डेब्यू लॉन्च के अंतिम चरण के दौरान वह प्रणाली अंतरिक्ष में विफल हो गई। ऐसे में अब पुनः ये प्रश्न हो गया कि यार कोई विकल्प हीलियम का तलाशा जाए। तो अभी तक तो कई सारे विकल्प हैं, लेकिन जो काम जितने आसानी से या जितने हल्केपन का होकर वो काम कर देती है वो थोड़ा सा अभी मुश्किल है। तो उसी का विकल्प तलाश रहे हैं कि कोई विकल्प मिल जाए तो ठीक है, या जो वाल्व है उसको कैसे दूर किया जा सके इस पर। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही है, क्वेश्चन के रूप में देख लेते हैं। तो देखिए, हाल ही में चर्चा में रहे भारत-UAE के मध्य ऊर्जा संबंधों को विस्तार देने वाले समझौते के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस समझौते में परमाणु के क्षेत्र में सहयोग के लिए अमीरात न्यूक्लियर एनर्जी कंपनी और nuclear power corporation of India limited के मध्य भी एक समझौता हुआ है। ठीक है, इसमें ऊर्जा भारत और ADNOC के बीच अबू धाबी ऑनशोर ब्लॉक वन के लिए उत्पादन रियायत समझौता भी शामिल है। तो ये दोनों सरल है, दोनों इसमें शामिल है। दूसरा है, भारत-UAE के मध्य व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते पर हस्ताक्षर कब किया गया? फरवरी 24, जुलाई 23, जुलाई 22, फरवरी 2022 में। ठीक है, यह फरवरी 2022 में किया गया था। क्वेश्चन नंबर तीन में है, चर्चा में रहे MPOX के वैक्सीन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वर्तमान में MPOX के केवल एक टीका ही उपलब्ध है, एक नहीं तीन टीके उपलब्ध हैं। मांगे जरूर हैं लेकिन तीन टीके उपलब्ध हैं। पुणे स्थित serum institute of India mpox vaccine विकसित कर रहा है और उसे एक साल के भीतर सकारात्मक परिणाम मिलने की उम्मीद है। बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर जो है केवल बी होगा। चौथा है, चर्चा में रहे MPOX के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से कथन सही है? यह एक स्वसीमित वायरल संक्रमण है। ठीक है, बिल्कुल सही है। चेचक और MPOX दोनों वायरस के एक ही परिवार से संबंधित हैं, ये भी ठीक है। MPOX चेचक से कम गंभीर है और इसमें मृत्यु दर भी कम होती है। ठीक है, ये तीनों सही है, यानी डी आंसर है, चारों आप इसका विकल्प सही है। चर्चा में रहे अंतरिक्ष यान या रॉकेट में हीलियम के उपयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हीलियम का उपयोग ईंधन टैंकों में दबाव को बनाए रखने के लिए किया जाता है। ठीक है, नए एरियन सिक्स रॉकेट में हीलियम के स्थान पर एक नए दबाव प्रणाली को सफलतापूर्वक अपनाया गया है। अपनाने की कोशिश की गई है, दूसरा वाला, पहला तो सही है, दूसरा वाला अपनाने की कोशिश की गई है लेकिन वो सफल नहीं रहा है, तो इसलिए आंसर इसका केवल एक सही होगा। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, कोई प्रश्न हो तो पूछिए, पढ़ते रहिए, बाकी एंजॉय करिए। नमस्कार, धन्यवाद।